Good morning children. How are you all? I hope you all are fine. Today we are going to study subject English class 4 lesson 14 Loving Grandfather. Loving Grandfather इस लेसन में प्यारे दादाजी के साथ जो दो बच्चे उनके दो भाई बहन जो बातचीत करते हैं उसके विषय में हम पढ़ेंगे। So let's start. Ever since grandpa fell down and sprained his arm, he has changed. जब से दादाजी गिरे हैं और उनकी बाह में मोच आई है तब से वह बहुत बदल गए हैं। He has become very quiet. He does not even speak to us. वे बहुत ही शांत हो गए हैं, यहाँ तक कि हमसे बात भी नहीं करते। He keeps sleeping the whole day. He is very sad. वह दिन भर सोते रहते हैं, वे बहुत दुखी हैं। He does not even go out. यहाँ तक कि वे बाहर भी नहीं जाते। Grandpa loved to go for walks. He loved to do his exercise. दादाजी को घूमने जाना अच्छा लगता है। उन्हें उनके व्यायाम करना भी अच्छा लगता है। We must try to make him go for a walk with us and do some exercise in the park. हमें उनको सैर के लिए अपने साथ ले जाना ले जाने की कोशिश करना चाहिए और कुछ व्यायाम पार्क में उनसे करवाना चाहिए। I can see grandpa's friend. Let us talk to them. मैं दादाजी के दोस्तों को देख रहा हूँ, आओ उनसे बात करें। Grandpa, your friends are there. They will be happy to see you. Please go out and talk with them. दादाजी, आपके दोस्त यहाँ हैं, उनसे आप बातें करिए, तब तक हम खेलते हैं। वे आपको याद कर रहे हैं। Thank you my children for taking me out in the fresh air. It's been a long time I have been with my friends और फॉर अ वॉक। धन्यवाद मेरे बच्चों, मुझे बाहर ताज़ी हवा में ले जाने के लिए। बहुत लंबे समय से मैं अपने दोस्तों से नहीं मिला और सैर पर आया हूँ। मुझे अपने दोस्तों से मिलकर बहुत खुशी हुई। दादाजी इसके लिए अपने बच्चों को बहुत धन्यवाद देते हैं।
बच्चों, हमने जैसे हमने इस पाठ में पढ़ा कि दो भाई बहन अपने दादाजी को खुश करने के लिए उन्हें बाहर टहलने के लिए बगीचा ले जाते हैं। आप भी अपने बड़ों जैसे दादाजी, दादी जी, मम्मी जी, पापा जी को खुश रखें और उनका कहना मानें, उनकी सहायता करें। अगर वह बीमार हैं तो उनकी देख रेख करें, जिससे आप भी अपने बड़ों के लविंग चिल्ड्रन मीन्स उनके प्यारे बच्चे बन सकोगे। सो स्टूडेंट्स, हमने लेसन पढ़ा। अब लेसन में आए कुछ न्यू वर्ड्स, उसकी मीनिंग देखते हैं। चलिए, स्प्रेन्ड, स्प्रेन्ड मीन्स मोच आना। क्वाइट, क्वाइट मीन्स शांत। फ्रेश, फ्रेश मीन्स ताज़ा। नेक्स्ट लेसन में आए कुछ क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। Answer this questions. Question one, what happened to grandpa? दादाजी को क्या हुआ था? क्या होगा इसका आंसर बच्चों? हाँ, grandpa fell down and sprained his arm. दादाजी गिर पड़े थे और उन्हें हाथ में, उनकी बाह में मोच आ गई थी। Second question, what did grandpa love to do? क्या होगा इसका आंसर बच्चों? हाँ, grandpa love to go for a walk and do exercise. दादाजी को बाहर टहलना पसंद था और व्यायाम करना भी उन्हें अच्छा लगता है। Question third, how did the children make their grandpa happy? बच्चे अपने दादाजी को किस तरह खुश रख सके? आंसर होगा इसका, to make their grandpa happy the children took him to a park for a walk and to meet his friends. Some homework for you children. Arrange the letters to get meaningful words. कुछ वर्ड्स दिए हैं, उसे आपको अरेंज करके उस वर्ड्स का मीनिंगफुल वर्ड बनाना है। सो चिल्ड्रन, आज के लिए बस इतना ही। अब हम आपसे अगली कक्षा में मिलेंगे। तब तक गुड बाय, थैंक यू।